आप सभी लोगों को मालूम होगा कि हमारे देश में कोरोना वायरस का टीकाकरण शुरू हो चुका है और वैक्सीन आ चुकी है। लेकिन याद रखिए, जितना ही एक तरह से कठिन था आपका वैक्सीन बनाना, उतना ही हर व्यक्ति को टीकाकरण करना कठिन है। आपने देखा है कई राज्यों ने कह दिया कि मैं हमारे यहाँ फ्री में सभी को वैक्सीन लगेगी, लेकिन आप भी जानते हैं कि जब हम लोग ऑक्सीजन और आप समझ सकते हैं कि हॉस्पिटल में बेड की व्यवस्था नहीं उपलब्ध करवा पा रहे हैं सभी लोगों को, तो क्या हम लोग वैक्सीन सभी लोगों को फ्री में उपलब्ध करवा पाएंगे? देखिए, इस तरह की बातें आप समझिए कि राजनीति रूप से सही हो सकते हैं, जिस तरह से आप देखते हैं कि दो करोड़ रोजगार देंगे, उन्नीस लाख रोजगार देंगे, लेकिन बाद में क्या मिलता है आप सभी लोग बेहतर जानते हैं। ठीक है, तो मुझे लगता है कि कुछ ऐसी कीमत रखी जानी चाहिए कि जो जिसमें आप समझिए कि गरीब है तो उसके लिए कम से कम वो भी अफोर्ड कर सके, और जो अमीर है यानी कि जो आर्थिक स्थिति जिसकी ठीक है उस तक भी आराम से पहुंच सके। और या फिर आप समझ सकते हैं कि जो गरीबी रेखा से नीचे हैं, जो इतना पैसा नहीं दे सकते हैं जितने की वैक्सीन है, तो उनके लिए फ्री कर सकते हैं आप लोग। ठीक है, और सबसे बड़ी बात फ्री करने की नहीं है, सबसे बड़ी बात है कि सभी तक पहुंच पाना इतना आसान नहीं है। ठीक है, इसमें फीकाकरण क्यों कहा गया है? आप लोगों ने पोलियो के बारे में सुना होगा, जिसे आप लोग बहुत तरसा भी कहते थे, जिसे आप लोग पोलियो मेलाइटिस भी कहते थे। ये भी आपका एक तरह से आप कह सकते हैं कि विषाणु जनित संक्रामक रोग था और बच्चों में एक अधिकतर आप दो लोग देखते होंगे। और आपने देखा है कि फिर इसका टीकाकरण किया गया, उसके बाद आपने देखा है कि भारत में भारत भी पोलियो मुक्त हो चुका है। और आप समझ आप सभी को मालूम होगा कि ये दो हज़ार चौदह के आसपास हम लोग पोलियो मुक्त हो चुके थे। दक्षिण पूर्व एशिया भी पूरा आप लगभग देख सकते हैं कि पोलियो मुक्त घोषित हो चुका है। ठीक है, तो इसमें उसी की बात की जा रही है कि उस समय क्या हुआ था। और उस समय एक नारा चला था, आप लोगों को याद होगा, और ये आर्टिकल याद रखिए मुकेश भारद्वाज के द्वारा लिखा गया है। तो इसमें एक नारा चला था पोलियो के समय, टीकाकरण के समय, एक भी बच्चा छूटा सुरक्षा चक टूटा। इसका मतलब समझ रहे हैं आप लोग कि देखिए, सबसे पहले तो यही याद रखिए कि जिसे आप वैक्सीन लग रही है उसे भी आप देख रहे हैं कि कोरोना हो रहा है। अगर उनमें से कोई छूटता है तो आप समझ सकते हैं कि वो जो कड़ी है जिसे हम लोग तोड़ने की बात कर रहे हैं वो पूरी तरह से संभव भी नहीं हो सकती है। ठीक है, और यह नारा था कि पल्स पोलियो अभियान का, और आज भारत पोलियो मुक्त है तो इसलिए कि भारत सरकार ने इसे जन कल्याणकारी योजना की तहत लिया और हर बच्चे तक इसकी मुफ्त और अनिवार्य पहुंच मुहैया कराई। आज भारत का एक बड़ा तबका निजी अस्पतालों में बाजार के मुनाफे का हिस्सा भुगतान कर अपने बच्चों को इस दवा की खुराक दिलाता है, लेकिन यह दावा दवा आज भी हर बच्चे के लिए मुफ्त है।
लेकिन आपने देखा है कि हॉस्पिटल प्राइवेट हैं, वो तो पैसे लेंगे, स्वाभाविक सी बात है। और कोई भी बच्चा पंच सितारा अस्पताल में सशुल्क यह दवा पाता है तो एक बड़े तबके के घर तक पहुंचकर सरकारी कर्मचारी इसकी खुराक दे पाते हैं। आपके गांव में भी आते होंगे पोलियो दवा पिलाने के लिए, ठीक है। इससे क्या रहता है कि पिलाने से आप समझिए कि कभी भी आप पर वायरस का एक हमला होता है तो उसे ख़त्म कर देगा, यानी कि पहले से ही आपके अंदर आप कह सकते हैं कि प्रतिरोधक क्षमता आ जाएगी, ठीक है। हम कोरोना महामारी की दूसरी खतरनाक लहर का सामना कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि अच्छी खासी संख्या में केस भी आ रहे हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ ही है और हमारे यहाँ आप देख रहे हैं कि डेथ भी यानी कि मौत भी बहुत हो रही है। और इस बात के सारे शोध हमारे सामने हैं कि कोरोना रोधी टीका इसे विषाणुओं की मार से बचाने में कामयाब है। लेकिन आप देखेंगे कि भारत के सबसे बड़े टीकाकरण के आगे फीका पड़ने की आशंका नजर आने लगी है। और वजह यह है कि दूसरी लहर के इस चरण में जब सरकार को टीकाकरण की अखंड भारत की नीति पर चलना था तो उसे उम्र, राज्य, टीकाकरण की जगह और उत्पाद की श्रेणियों में खंड खंड कर दिया है। और अभी आपने देखा होगा कि हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, उन्होंने एक चिट्ठी लिखी थी प्रधानमंत्री को, उसमें सभी लोगों को टीकाकरण की बात की गई थी। उसके बाद आपने देखा है कि सरकार ने उस पर एक तरह से लिया भी है उसे कि सबको अब वैक्सीन लगेगी एक तारीख से, ठीक है। इसमें आप देखेंगे कि जब किसी व्यक्ति के टीकाकरण की कीमत इस बात पर निर्भर करेगी कि वह किस राज्य और जगह पर टीका लगवा रहा है। और केंद्र सरकार को कोविशील्ड एक सौ पचास रुपये प्रति खुराक और दो खुराक आपको लेनी है, आपने देखा होगा। और राज्य सरकारों को आप देखेंगे चार सौ और निजी अस्पतालों को छह सौ रुपये में मुहैया कराने की योजना है। यानी सीधी सी बात है कि सेंट्रल अगर गवर्नमेंट कोविशील्ड की एक सौ पचास रुपये प्रति खुराक है, राज्य सरकार की बात करें तो चार सौ रुपये और निजी अगर कोई प्राइवेट हॉस्पिटल में आप जाते हैं तो छह सौ रुपये इसकी कीमत रखी गई है। एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही बनी हुई है कि अलग अलग क्यों रखी गई इसकी कीमत, राज्य सरकारों के लिए अलग, प्राइवेट के लिए अलग, एक तरह से आप सेंट्रल यानी कि केंद्र सरकार के लिए अलग। इस पर भी काफ़ी विवाद खड़ा हुआ है और आपने देखा है कि हमारे न्यायालय ने भी इसमें हस्तक्षेप किया है और पूछा भी है, ठीक है। और सीरम तो सीरम ने तो पूरी दुनिया के मुकाबले भारत में ही सबसे ज़्यादा यानी कि छः सौ रुपये की दर रखी रख दी है, यानी कि सबसे महंगी हमारे यहाँ ही देखी जा रही है। और गरीबी भी आप जानते हैं कि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा है, जहाँ सस्ती होनी चाहिए थी वहीं आप समझ सकते हैं कि एक तरह से महंगी रख रहे हैं। वहीं आप देखेंगे भारत बायोटेक की कोवैक्सीन की कीमत तो इससे भी ज़्यादा है। यह राज्यों को आप देखेंगे छः सौ रुपये और निजी अस्पतालों में आप देखेंगे बारह सौ रुपये में मुहैया कराने की बात कही गई है।
यही अभी हमारे देश में यही दो वैक्सीन बनी हुई है, कोविशील्ड और आपकी दूसरी है कोवैक्सीन। और काफ़ी बाबा रामदेव बनाते रहते हैं, उन पर विश्वास अभी तो नहीं करना चाहिए मुझे लगता है। और समझ सकते हैं आप लोग, पिछली बार भी उन्होंने बनाई थी, लेकिन बाद में आपने देखा है कि डब्ल्यू एच ओ ने काफ़ी फटकार भी लगाई थी। ठीक है, बड़ी खामी यह है कि निजी अस्पतालों के लिए सबसे ज़्यादा कीमत रखी गई है, यानी कि प्राइवेट हॉस्पिटल की बात कर रहा हूँ। जबकि आपदा के समय में जब सरकार ने महामारी कानून लगा रखा है तो उसे निजी अस्पतालों के संसाधनों का पूरा इस्तेमाल करने के लिए उनके लिए भी कीमत समान ही रखनी चाहिए। आज जब पहले से भी ही संसाधन विहीन सरकारी अस्पताल पूरी तरह चरमरा रहे हैं, यानी कि खस्ता हालत बता रहे हैं, तो निजी अस्पतालों को अलग द्वीप पर नहीं रखना चाहिए। वे कमजोर तबके की पहुंच से बाहर हो जाएंगे। और निजी अस्पतालों की आधारभूत संरचना बेहतर है और उन्हें रियायती दर पर टीकाकरण की सुविधा दिए बिना बीमारी की यह कड़ी टूट नहीं सकती है। अगर निजी अस्पताल छह सौ रुपये और या फिर बारह सौ रुपये में टीका खरीदेंगे तो वे अपने मुनाफे के साथ ही से देंगे और तब इसकी ऊंची कीमत का अंदाज़ा आप बेहतर तरीके से लगा सकते हैं, क्योंकि वो एक तरह से अपना नुकसान तो किसी भी कीमत में नहीं करना चाहेंगे। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे कि इसमें महामारी के इस मंजर पर मुनाफा प्राथमिक नहीं हो सकता है। जहां लोगों की जान जा रही है डेली, वहां फायदे की बात करना आप समझ सकते हैं कि एक तरह से स्थिति खराब है। लेकिन आप समझिए कि हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल बिना फायदे के कुछ नहीं करते हैं। प्राथमिकता यह है कि बड़ी आबादी को टीका लगे और अगर एक कीमत होगी तो कोई भी कहीं भी जाकर टीका लगवा सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके दायरे में आएंगे। आप समझिए कि एक तरह से केंद्र सरकार अगर टीकाकरण करवाती है तो सस्ता पड़ेगा, फिर राज्य सरकार आप समझिए कि टीकाकरण करवाती है तो उससे थोड़ा महंगा, केंद्र से थोड़ा महंगा, और प्राइवेट हॉस्पिटल में आप अगर जाते हैं तो महंगा, सबसे महंगा। तो आप में से अधिकतर लोग आप क्या सोचेंगे कि सरकारी में चलिए, केंद्र सरकार की जो भी लगवाएगी एजेंसी जो भी लगाएगी उसके यहाँ, तो आप समझिए कि वहीं भीड़ लगी रहेगी, बाकी के यहाँ लोग जाना पसंद ही नहीं करेंगे, हर कोई भी ऐसा बचाने की बात करेगा। तो आप समझिए एक लंबा वक्त भी लग सकता है। अगर आप सभी के लिए एक कीमत रखते हैं तो आप कहीं भी जाके आराम से कोई भी व्यक्ति कहीं भी लगवा सकता है। तो ये भी बात कही जा रही है। अगर कीमत का बड़ा फर्क होगा तो कमजोर आय वर्ग का आदमी इधर उधर कर कुछ पैसे बचाने की कोशिश में खुद को खतरे में डालता रहेगा। आज जब कोरोना के इलाज का बोझ सरकारी अस्पतालों पर आया तो कोरोना जांच की रिपोर्ट तीन दिन बाद भी नहीं मिल रही है और लोग दाखिले के लिए मारे फिर मारे मारे फिर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा है हर कोई पैसा या तो उसकी आर्थिक स्थिति इतनी मजबूत नहीं होती है कि वो प्राइवेट हॉस्पिटल में अपना इलाज करवा सके। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे कि निजी अस्पतालों में इलाज इतना महंगा है कि चार दिन के दाखिले के बाद आम लोगों की जमा पूंजी खत्म हो रही है।
आप लोग बेहतर प्राइवेट हॉस्पिटलों की स्थिति बेहतर समझ सकते हैं, ठीक है। कोरोना के इलाज का यह हाल टीकाकरण का भी होगा तो फिर आगे हालात सुधरने की उम्मीद हम लोग नहीं लगा सकते हैं और ना ही कर सकते हैं, क्योंकि आप आपने अभी देखा है कि पहली लहर और दूसरी लहर में कितना अंतर है। आपने देखा बीच का समय जो मिला हुआ था, इसमें हम लोग काम कर सकते थे, जैसे हॉस्पिटलों की स्थिति सुधार सकते थे, ऑक्सीजन का भंडार कर सकते थे, लेकिन हम लोगों ने पहली लहर से कुछ सीख नहीं ली। उसके बाद आपने देखा है कि दोबारा कितना तूफान एक तरह से आ चुका है। आज आप देखेंगे तो निजीकरण एक बड़ा सच है और आम हालात में सरकार बाजार की प्रतिक्रिया पर नियंत्रण नहीं रख सकती है, लेकिन अभी हालात अलग हैं और महामारी कानून भी लागू है। सरकार को निजी स्वास्थ्य संस्थाओं की क्षमता का पूरा इस्तेमाल करना चाहिए और इसके पहले भी टीके के उत्पादन को लेकर भारत सरकार ने दवा कंपनियों के साथ कम खुराक का करार भी किया था और दवा कंपनियों का दावा है कि अन्य देशों से उत्पादन के लिए उसे पहले ही अनुदान मिल गया था और जहां करार ज़्यादा हुआ है वहां आपूर्ति ज़्यादा हुई है। और अमेरिका ने इस उन कंपनियों को भी पर्याप्त अनुदान दिया जो टीका उत्पादन के क्षेत्र में एकदम नहीं है। भारत में आप देखेंगे कि तो कम टीके का उत्पादन हुआ तो पहले चरण में आप देखेंगे साठ के ऊपर जिनकी एज एक तरह से आपकी साठ थी उन्हीं को लगाने की बात की गई थी। और उसके बाद आप देखेंगे धीरे धीरे जो पैंतालीस साल या पैंतालीस के ऊपर थे उनको इस टीकाकरण के दायरे में लाने में लाया गया। उम्र सीमा घटी तो टीकाकरण का दायरा बढ़ा और नतीजा यह हुआ कि पहले जिन दो खुराकों के बीच चार हफ्ते का अंतर रखा गया था और कई जगहों पर वह अंतर आठ हफ्तों तक का हो गया, क्योंकि आपने देखा है शॉर्ट यानी कि शॉर्टेज पड़ेगी अगर वैक्सीन की तो लंब समय बढ़ाना भी होगा, ठीक है। अब देखेंगे आप लोग देश में बड़ा तबका अठारह से चालीस उम्र का है और आप सभी बेहतर भी जानते हैं कि युवा काफ़ी जनसंख्या में है, ठीक है। और वहाँ आप देखेंगे महामारी की दूसरी लहर में वहाँ ज़्यादा और ख़तरनाक तरीके से चपेट में आने लगा, तो इसके लिए भी टीकाकरण को खोलना जरूरी हो गया है। राज्यों से संख्या बढ़ाने पर जोर दिया जाने लगा तो सबसे पहले तो सबसे पहले नीति यह सूझी कि अपना खरीदो और लगाओ। अठारह से ऊपर और पैंतालीस से नीचे की जनसंख्या राज्य सरकारों पर निर्भर छोड़ दी गई और वह कैसे और किस दर पर टीका देगी। तो कई राज्य सरकारों ने आपने देखा है कि अठारह से ऊपर वालों को फ्री में टीकाकरण की बात की है, तो कितना संभव होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, रिजल्ट क्या रहता है, ठीक है। बाजार को मुनाफे बाजार को मुनाफे के सिद्धांत पर चलता है तो आपदा को भी अपने लिए मुनाफे के अवसर के रूप में देखता है। संकट का समय उसके लिए मुनाफे का भी समय है और जब बाजार को लगा कि रेमडेसिविर की मांग ज़्यादा नहीं है तो उसका उत्पादन बंद कर दिया है। ऑक्सीजन के ज़्यादा भंडार से बाजार को क्या फ़ायदा मिल सकता था और उसी का हम लोग परिणाम भी भुगत रहे हैं। वो क्यों इसके ज़्यादा उत्पादन और संग्रहण और वितरण का भार ढोता। अब हाल ही में आप देखेंगे जिस बीमारी में मरीज से दूरी जरूरी है उसमें पत्नी पत्नी अपने मुंह से ऑक्सीजन देने की नाकाम कोशिश कर रही है। एक आप लोगों ने काफ़ी तस्वीर देखी होगी, वायरल भी हुई है कि एक मतलब उस पत्नी अपने पति को ऑक्सीजन सिलेंडर ना मिलने के कारण अपने मुंह से एक तरह से ऑक्सीजन दे रही थी। अंत में उस पति की एक तरह से डेथ भी हो जाती है उसके पति की। और आप समझिए कि इसमें दूरी बनाने की बात कर रहे हैं लेकिन मुंह से दे रही है, तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति रही होगी। और उसके पति का ठीक होना तो दूर, अब उसके भी इस बीमारी के चपेट में आने का संकट है। ऑक्सीजन सिलेंडरों के इंतजाम में लगी भीड़ बीमारी की उस ऊंचाई को लेकर डरा रही है जो अभी आई भी नहीं है, यानी कि इससे और बुरी स्थिति हो सकती है, कहने का सीधा सा मतलब। बाजार को संकट से फायदा होता है और ऐसे ही समय में सरकार की ज़रूरत होती है और इसलिए सरकार ऐसे समय में टीके को लेकर एक देश एक कीमत के सिद्धांत पर चली। हालांकि विभिन्न क्षेत्रों से आलोचना के बाद केंद्र सरकार ने टीका निर्माता कंपनियों से इस कीमत कम कर इसकी कीमत कम करने की अपील की है। और इसके साथ आप देखेंगे साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने भी टीके की अलग अलग कीमतों पर केंद्र सरकार से सवाल किया है और अदालत का कहना है कि ड्रग कंट्रोल एंड एक्ट और पेटेंट एक्ट के तहत सरकार को इस पर नियंत्रण की शक्ति हासिल की है। अभी भी वक्त है और हम टीकाकरण की कीमत पर बेहतर नीति लागू होने की उम्मीद कर सकते हैं। और याद रखिए, इस तरह की विपदा आती है, आपदा आती है तो हम सरकारों को किस लिए चुनते हैं? इसीलिए हम लोग प्राइवेटों को नहीं चुनते हैं, हम सरकार को इसी मदद इसी समय की मदद के लिए एक तरह से चुनते हैं। कई आपने देखा है कि कई लोगों ने तो यहाँ तक कहा है कि इसका पेटेंट अभी ना हो तो ही सही है, कोई भी कंपनी उत्पादन कर सके, क्योंकि अभी आप देख रहे हैं कि दुनिया कोरोना से किस तरह से जूझ रहा है। सबसे पहले लोगों की जान एक तरह से ज़रूरी है और इससे निकला जाए, उसके बाद फ़ायदे की बात की जाए तो अच्छा रहेगा। ठीक है, जब तक आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए अपना और लगवा लीजिए, देखिए जो होता है, और जितनी मैं कहता हूँ कि सेफ्टी रखिए, जब तक भी जो जैसा भी स्थिति रहे तब तक अपने आप को कम से कम सेफ रखिए, आगे जो होगा उसे देखेंगे। ठीक है।